दोस्तों, अगर आपका खाता भारतीय स्टेट बैंक में है और आपको अभी नया नया डेबिट कार्ड मिला है तो उस नए डेबिट कार्ड को कैसे हम एक्टिवेट करते हैं, उसका पिन कैसे बनाते हैं, इसकी वीडियो हमने पहले ही आप लोगों को दे रखी है। आप लोग हमारे चैनल पर जाकर उसको देख सकते हो। लेकिन आज के इस वीडियो में देखेंगे कि उसी डेबिट कार्ड को हम online transaction के लिए कैसे इनेबल कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप पहली बार अपने डेबिट कार्ड का प्रयोग किसी भी ऑनलाइन शॉपिंग साइट पे करते हो, जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन पे शॉपिंग करने के लिए, तो आपको कुछ इस टाइप की मैसेज आती है कि आपका जो sbi का डेबिट कार्ड है वो डोमेस्टिक Ecom transactions के लिए इनेबल नहीं है। आप जो है yono, yono lite, internet banking या फिर आईवीआर या फिर एटीएम विजिट करिए या फिर ब्रांच में जाकर आप इसको इनेबल करिए। तो आपको ब्रांच में जाना नहीं है, आपको एटीएम में भी जाना नहीं है, ना आईवीआर यूज़ करना है, आपको इंटरनेट बैंकिंग भी इस्तेमाल नहीं करनी है। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि बिना yono lite के ही yono sbi एप्लीकेशन के ज़रिए किस तरीके से आप अपने कार्ड को ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल कर सकते हो। तो चलिए बिना डिले किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको yono sbi एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब yono sbi एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, इसको एक्टिवेट कैसे करते हैं, पूरा प्रोसेस हमने बता दिया है। आप लोग उस वीडियो को देखकर यहाँ पर अपना yono sbi में रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना होगा लॉगिन। तो चलिए हम यहाँ पर लॉगिन करते हैं। यहाँ पर हमने yono sbi एप्लीकेशन में लॉगिन करने की कोशिश की है, लेकिन कुछ इशू आ चुकी है। चलिए दोबारा से एम पिन दर्ज करके ट्राई करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस बार हम सक्सेसफुली yono sbi में लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पर आने के बाद आपके होम स्क्रीन पर यहाँ पर कार्ड्स दिखाई दे रही होंगी। अब आपको इट्स कार्ड, इस कार्ड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको डेबिट कार्ड सेलेक्ट करना है, क्योंकि आपको अपने डेबिट कार्ड को इनेबल करना है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए। अगर क्रेडिट कार्ड को ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए इनेबल करना है तो क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। तो फिलहाल तो हमें अपने डेबिट कार्ड को एक्टिवेट करना है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए, तो माई डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके अकाउंट से जो डेबिट कार्ड लिंक होगा वो आपके सामने ही दिख जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और इस डेबिट कार्ड को हमें अभी ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल करना है, और अगर एक से ज़्यादा डेबिट कार्ड है तो उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि मैनेज यूजेस एंड लिमिट यहाँ पर आप लोगों को दिख रही है। अगर आपको रीसेट करना है एटीएम पिन तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। कार्ड एक्टिवेट करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर कार्ड को ब्लॉक करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। लेकिन हमें तो फिलहाल इसके लिमिट को चेंज करना है, यानी कि इसके यूजेस को कंट्रोल करना है, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स के लिए इसको इनेबल करना है।
तो मैनेज यूजेस एंड लिमिट्स पर आप लोगों को क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि domestic यूज़ के लिए ये एक्टिवेट है, ऑलरेडी इसको इनेबल कर रखा है। इंटरनेशनल यूज़ के लिए हमने इसको बंद कर रखा है ताकि कोई गलत यूज़ ना कर ले। एटीएम ट्रांजैक्शंस इस डेबिट कार्ड से हम कर सकते हैं, पीओएस ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं, लेकिन ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस के लिए ये जो है डिसेबल है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन ही होता है किसी ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स पे या फिर ऑनलाइन अगर आप लेन देन करते हो डेबिट कार्ड के मदद से, तो इसको आपको इनेबल करना होता है। तो चलिए हम यहाँ पर इसको इनेबल कर देते हैं और इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे आपके बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ओटीपी आ चुकी है। तो चलिए अब उस ओटीपी को हम यहाँ पर दर्ज कर देते हैं। ओटीपी दर्ज किया, सबमिट पर क्लिक किया और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो डेबिट कार्ड है वो सक्सेसफुली ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल हो चुका है और ये जो लिमिट है या फिर जो यूजेस है वो अपडेट हो चुका है। तो इस तरीके से काफ़ी आसानी से हम अपने डेबिट कार्ड को ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल कर सकते हैं। कभी भी अगर डिसेबल करना चाहो तो यहीं से आप लोग इसको डिसेबल भी कर सकते हो। अभी देखिए यहाँ पर ये ऑलरेडी इनेबल हो चुका है। तो इस तरीके से sbi के डेबिट कार्ड को हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल करते हैं। तो उम्मीद है कि आप लोगों को इस छोटी सी वीडियो में सब कुछ डिटेल्स में समझ में आ चुकी होगी और अगर कोई सवाल है तो वह कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। हम मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.